हेलो दोस्तों, hi, welcome to Adda247 IAS। जैसा कि आप लोगों को पता है कि रिसेंटली एक न्यूज बहुत ज्यादा आपको दिखाई और सुनाई दे रही है। क्या है कि सिटी बैंक को एक्सिस बैंक ने टेक ओवर कर लिया है। मतलब सिटी बैंक का पूरा का पूरा बिजनेस अब एक्सिस बैंक कंट्रोल करेगा या एक्सिस बैंक चलाएगा। तो पहले आगे बढ़ने से पहले दो चीज मुझे आपको बतानी है। एक होता है मर्जर और एक होता है एक्वायर करना। तो जब मैं मर्जर की बात करता हूं तो मर्जर का मतलब यह है कि दो बैंकों ने अपने अपने बिजनेस को मर्ज कर लिया है और मर्ज करने पर वो दोनों के दोनों बिजनेस को साथ मिलकर चलाएंगे, वो होता है मर्जर, जो कि दोनों की सहमति से होता है। जैसे आपको पता होगा कि एयरटेल यानी कि टेलीकॉम इंडस्ट्री में आइडिया एंड जो वोडाफोन हुआ करता था वो दोनों को मर्ज कर दिया। अब आपको वो वीआई इंडिया के तौर पर देखा जाता है। तो उसी तरीके से बैंकों में भी होता है। अभी एसबीआई के साथ बहुत सारे बैंकों ने मर्जर किया तो, तो अब पूरा का पूरा साथ मिलकर काम कर रहे हैं। अब दूसरा होता है एक्वायर करना। एक्वायर करने का मतलब ये कि एक बैंक अपने पूरे के पूरे कंटेक्स्ट को, पूरे के पूरे बिजनेस को बंद कर रहा है और उस बिजनेस को वो किसी दूसरे को टेक ओवर कर रहा है कि अब आप इस बिजनेस को टेक ओवर करें। तो ऐसा ही हुआ है रिसेंटली सिटी बैंक ने अपने पूरे के पूरे बिजनेस को किसको दिया है? पूरे के पूरे बिजनेस को एक्सिस बैंक को दे दिया है। अब एक्सिस बैंक पूरे के पूरे बिजनेस को चलाएगा। अब इसमें हम क्या पढ़ेंगे? हम देखेंगे कि अगर ये मर्जर या सॉरी ये जो एक्वायर आप लोगों को दिखाई दे रहा है उससे उसके 30 लाख सिटी बैंक कस्टमर पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या उनको नजर आएगा। और इसके साथ साथ हाईलाइट की बात करेंगे कि कहां कहां पर क्या-क्या सिस्टम आप लोगों को मिलने वाला है। तो इसका मतलब ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो को शेयर करेंगे ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को, ताकि उन्हें भी पता चल सके ये कितना महत्वपूर्ण टॉपिक है। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जैसा कि हमें पता चला कि एक्सिस बैंक ने US based Citi consumer business को, जो कि बारह करोड़, बारह हजार तीन सौ पच्चीस करोड़ यानी कि एक हाईएस्ट डील या one of the largest deal आपको नजर आती है इंडियन फाइनेंशियल सर्विस स्पेस में। अब तक, अ, बहुत कम डील इतनी हुई है जिसमें बारह हजार से बारह हजार करोड़ से ज्यादा के बिजनेस को किसी दूसरे को टेक ओवर कर दिया गया हो, किसी दूसरे को दे दिया गया हो।
अब इस बिजनेस के बाद जो आपका एक्सिस बैंक है वो आईसीआई बैंक और एचडीएफसी के लगभग लगभग बराबर आप समझ सकते हैं, मतलब कुछ ना कुछ उसके बराबरी आपको नजर आ रही है। एक्सिस बैंक और सिटी बैंक का बिजनेस पहले अलग-अलग हुआ करता था। अब जब सिटी बैंक ने घोषणा की कि अब हम पूरा का पूरा बिजनेस भारत से समेटना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं, तो एक्सिस बैंक ने कहा कि भाई आप क्यों बंद कर रहे हो, आप एक काम कीजिए, वो पूरा का पूरा बिजनेस मुझे दे दीजिए। अब किन किन बातों पर डील हुई उसको हम समझ लेते हैं। एक्सिस बैंक ने उसके लोन्स को, जितना भी लोन्स उसने दिया हुआ था, जितना भी उसके क्रेडिट कार्ड थे, उसका वेल्थ था, मैनेजमेंट, वेल्थ मैनेजमेंट और रिटेल बैंकिंग जो था वो भी पूरा का पूरा जो सिटी बैंक का था उन सबको टेक ओवर कर लिया है। कई बार कंफ्यूजन हो जाता है कि सर जो क्रेडिट फैसिलिटी सिटी बैंक की चल रही थी क्या वो कंटिन्यू रहेगी या डिसकंटिन्यू हो जाएगी, जो उसके ऑपरेशन, जो उसमें अकाउंट में पैसे थे लोगों के, वो कंटिन्यू रहेंगे या डिसकंटिन्यू हो जाएंगे। इसका मतलब वो पूरा का पूरा कंटेक्स्ट उठाकर अब एक्सिस बैंक मैनेज करेगा, चाहे वो क्रेडिट कार्ड की बात हो, लोन की बात हो, किसी भी कंटेक्स्ट में आपको यहां पर नजर आता हो। इसके साथ साथ 30 लाख कस्टमर एंड 3600, अ, कंज्यूमर जो है वो पूरे के पूरे जो यहां पर, अ, सर्विसेज देते हैं उन सबको भी अभी पूरी तरीके से एक्विजिशन में रखा गया है। पूरी तरीके से कंट्रोल करने की बात यहां पर आप लोगों को दिखाई दे रही है। पूरी की पूरी तरीके से टेक ओवर यहां पर नजर आ रहा है। समझ में आई बात? क्लियर एकदम, इसमें कोई कंफ्यूजन? ये 30 lakh unique customer and 3600 in, in scope consumer employee जो थे वो जो कि सिटी बैंक के थे वो भी अब एक्सिस बैंक में काम करेंगे। आगे बढ़े, क्या-क्या हुआ है ये देख लेते हैं। क्या-क्या हुआ है ये देख लेते हैं। सबसे पहले बता दिया कि 30 लाख कस्टमर की बात यहां पर हमने देखी कि 30 लाख कस्टमर अब एक्सिस बैंक के पास पहुंच गए एकदम। दूसरा, लगभग 25 लाख क्रेडिट कार्ड होल्डर वो पूरा का पूरा आप लोगों को अब एक्सिस बैंक कंट्रोल करेगा, वो वहां पर पहुंच जाता है। 11 लाख, अ, सिटी वेल्थ और प्राइवेट बैंकिंग के कंटेक्स्ट में आपको वहां पर नजर आते हैं। 50,200 करोड़ जो कि 81% है low cost current and saving account deposit का, उसको भी एक्सिस बैंक अब होल्ड करेगा, रखेगा।
सोलह सौ, अ, salary account, 1600 salary account of corporate with 1 million customer, 10 lakh customer का जो भी जिनकी सैलरी 70,000 से ज्यादा है वो पूरी की पूरी, मान लीजिए आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं, अब आपका जो अकाउंट था वो सिटी बैंक में था जहां पर आपकी सैलरी आती थी, अब वो जो सैलरी है उसको भी बताया गया कि लगभग 1600 कॉर्पोरेट कंपनियों के लगभग 10 लाख कस्टमर जिनकी एवरेज सैलरी 70,000 पर मंथ है उनको भी एक्वायर किया जा रहा है। 7 ऑफिसेज, 21 ब्रांचेज, 499 एटीएम, 18 शहरों में ये पूरा का पूरा आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। अर्थात इसको भी अब एक्सिस बैंक होल्ड करेगा। 3600 एम्प्लॉय जो सिटी बैंक के थे उनको भी एक्सिस बैंक में, मतलब किसी की नौकरी नहीं जा रही है। एज it is पूरा का पूरा बिजनेस अब एक्सिस बैंक यहां से टेक ओवर करने वाला है, पूरा का पूरा। उसके साथ साथ post acquisition Axis bank deposit base will increase by 7%, CASA 12% and loan 4%, मतलब उसका ओवरऑल हर चीज में, आ, एक तरीके से, आ, परसेंटेज में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है कि उसका जो टोटल डिपॉजिट बेस है वो 7% बढ़ जाएगा। मर्जर के बाद अगर हम, आ, क्रेडिट कार्ड प्लेयर की बात करें जो कि फरवरी 2022 में है, तो यहां पर देखिएगा एचडीएफसी के पास लगभग 16.27 मिलियन कह सकते हैं, लगभग 16 लाख, एसबीआई के पास 13 लाख, आईसीआई के पास 12 लाख और एक्सिस एंड सिटी बैंक के पास 8 और 2, यहां से दोनों के दोनों मर्ज हो जाते हैं। अब यहां पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है अमिताभ चौधरी जो कि सीईओ या एमडी है एक्सिस बैंक के, ये कहते हैं कि the acquisition strengthening our market position, reduce the gap in the key segment with peers and provide an opportunity to accelerate retail business growth. इससे रिटेल बिजनेस ग्रोथ को फायदा होगा, मार्केट पोजीशन को, अ, स्ट्रेंथिंग मिलेगी और इसके साथ साथ सेगमेंट और दूसरों के साथ जो दूसरे पेयर है लाइक एचडीएफसी और एसबीआई या आईसीआई, उनके बीच जो इनका गैप था, इनके साथियों के साथ जो गैप था वो भी भरने वाला है, वो भी आपको भरा हुआ नजर आएगा। क्लियर? तो ये बैंकिंग इतिहास में वन ऑफ द ग्रेटेस्ट और one of the largest deal है जो मैंने आप लोगों को बताई है। इसका भी बता दिया किस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, किसकी इकोनॉमिक्स या किसकी, आ, कंडीशन मजबूत होगी, वो सब चीज आप लोगों को यहां पर नजर आ रही है।
अब सवाल एक और है जिसका आपको कमेंट में आंसर करना है। सवाल यह है कि क्यों सिटी बैंक ने अपने बिजनेस को भारत से समाप्त करने की कोशिश की या क्यों उसने इस बिजनेस को भारत से बंद किया है। अब ये आपका टास्क है, ये आपका काम है कि आप मुझे बताएंगे ऐसी क्या वजह है जिसकी वजह से आपको दिखाई देता है कि सिटी बैंक जो कि एक यूएस बेस्ड बैंक थी, उसने भारत से अपने बिजनेस को बंद करने का फैसला लिया और वो पूरा का पूरा बिजनेस अब एक्सिस बैंक पर पहुंच गया। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन जो भी लगता है आप लिखेंगे और मुझे बताएंगे। क्लियर? एक दो बातें और मैंने लिखी है यहां पर, जैसे 21 ब्रांचेस प्राइम लोकेशन पर, वो भी जूकी टू रिटेन रहने वाली है, उनको एज इट इज रिटेन किया जाएगा। जो उसकी मेन ब्रांच है उसके साथ में उसको आप देख सकते हैं। ये बात मैंने बता दी। और 3600 एम्प्लॉय एज इट इज आपको कहां पर पहुंच जाएंगे, एक्सिस बैंक में पहुंच जाएंगे। सिटी बैंक के 3600 एम्प्लॉय वहां पर आप लोगों को नजर आएंगे। 30 lakh account and credit card holder US banking के जो भी थे उनको भी एक्सिस बैंक अब अपने होल्ड में रखेगा। ये पूरी की पूरी कहानी मैंने आपको समझाई, ये पूरी की पूरी कंटेक्स्ट मैंने आप लोगों को यहां पर दिखाई है। उम्मीद है आपको जो इंफॉर्मेशन चाहिए थी वो मैंने आपको बखूबी दी है। अपने कमेंट, अपने व्यूज जरूर इसमें लिखिएगा और मुझे बताइएगा क्यों ऐसा हुआ है, और अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्यों हमने ऐसा देखा और क्यों सिटी बैंक ने ऐसा किया है। तब तक के लिए आप लोग खुश रहें, मुस्कुराते रहें। हाँ, ये जरूरी है उन बच्चों के लिए जो चाहते हैं कि सर हमें अपने बैच को आ, हम बैच लेना चाहते हैं, बहुत मेहनत के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके पास बेस्ट ऑप्शन है यूपीएससी आईएएस का, जो कि रिसेंटली अभी शुरू हुआ है और इस बैच की कॉस्ट मात्र 9199 है। पूरे एक साल तक आप under the top educator guidance, मतलब उनकी बेस्ट गाइडेंस में मेंटरशिप के साथ पढ़ेंगे। और कब जब आप इस कोड को अप्लाई करेंगे तो ये फीस इतनी हो जाएगी। वैसे फीस इसकी 39,000 के आसपास है, लेकिन जब आप कोड लगा देंगे वाई सेवन वन सेवन तो ये फीस घटकर मात्र 9199 हो जाएगी। तो इसका भी ध्यान रखें और अपने कोर्स को एनरोल करें यदि आपका सपना है आईएएस बनने का। इसी के साथ मैं अपने सेशन को समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू।